दोस्तों recently Indian Space Research Organisation ने लॉन्च किया अपना पहला second generation navigation satellite NVS zero one. ये मई एंड की बात कर रहा हूं मैं 2023 की। इस पर्टिकुलर नेविगेशन सैटेलाइट पे इंस्टॉल की है एक डोमेस्टिकली मेड Atomic Clock. हर सैटेलाइट के ऊपर एक Atomic Clock प्लेस की जाती है, क्या आपको पता है क्यों? उसके साथ साथ जब भी नासा के अंदर Deep Space Exploration की बातचीत होती है, मार्स पे जाने की बातचीत होती है, उसके आगे Deep Space Exploration के कंसेप्ट्स को कुछ फिक्शनल मूवी में दिखाया गया है, जैसे इंटरस्टेलर में। हालांकि इंटरस्टेलर में तो पूरी वाली गैलेक्सी पार कर जाते हैं, अभी के लिए नासा ये जो एडवांस्ड स्पेस एजेंसीज हैं वो मार्स तक के एक्सप्लोरेशन की बात कर रहे हैं या उसके आगे, उसी में हमें मिलियंस ऑफ माइल्स अर्थ से दूर जाना पड़ेगा। तो इस कंटेक्स्ट में इन पर्टिकुलर Deep Space Exploration के स्पेसक्राफ्ट के ऊपर हमेशा एक डीप स्पेस Atomic Clock को प्लेस करने की बात की जाती है। What are these atomic clocks? So basically ये डीप स्पेस Atomic Clock हमारे क्यों काम की है? सबसे पहले हमको समझना पड़ेगा दोस्तों Atomic Clock का कंसेप्ट। दोस्तों अगर एक हाईली एफिशिएंट Atomic Clock है तो वो 10 मिलियन ईयर्स में केवल एक सेकंड लूज करेगी। कहीं ना कहीं अगर आप देखो तो Atomic Clock जिस प्रकार से आपका टाइम मेजर करती है उसी प्रकार से आपकी रिस्ट वॉच भी टाइम मेजर करती है। रिस्ट वॉच किस प्रकार से टाइम मेजर करती है? आपके रिस्ट वॉच के अंदर या किसी भी पर्टिकुलर वॉच के अंदर क्वार्ट्ज के क्रिस्टल होते हैं और ये क्वार्ट्ज के क्रिस्टल के थ्रू एक इलेक्ट्रिकल पल्स को मूव किया जाता है। ये इलेक्ट्रिकल पल्स इस क्वार्ट्ज के क्रिस्टल में वाइब्रेशन करेगा और उन वाइब्रेशंस के आधार पर एक पेंडुलम जैसी स्थिति क्रिएट होगी और वहां पे स्विंग के टाइम को आप मेजर करके टाइम को कैलकुलेट करोगे। Atomic Clock के अंदर कुछ स्पेसिफिक प्रकार के एटम होते हैं जो लाइट की फ्रीक्वेंसी को रिलीज करते हैं। इस फ्रीक्वेंसी ऑफ लाइट को मेजर करके भी टाइम मेजर किया जाता है। अब होता क्या है दोस्तों, नॉर्मल कंडीशंस में और इनएफिशिएंट क्लॉक्स में जो स्पेसिफिक एटम्स होते हैं ना, ये इफेक्ट होते हैं अर्थ की मैग्नेटिक फील्ड से, आसपास के टेम्परेचर चेंजेस से। लेकिन एक डीपली एफिशिएंट जो डीप स्पेस Atomic Clock होती है वो मरकरी आयंस को इस्तेमाल करती है। जो स्पेसिफिक प्रकार के एटम्स में लाइट की फ्रीक्वेंसी का एमिशन होता है और मेजरमेंट होता है वो काफी एफिशिएंट होता है और ये बहुत जरूरी भी है दोस्तों। मान लीजिए कोई स्पेसक्राफ्ट अर्थ की सरफेस से निकलता है मार्स की तरफ और ये पर्टिकुलर क्लॉक रेगुलरली टाइम को लूज कर रही है या गेन कर रही है, तो आप कैलकुलेशन तो करके चलोगे मार्स की धरती पर पहुंचने की, लेकिन मार्स की धरती को आप मिस कर दोगे, आप कहीं और ही पहुंच जाओगे। तो बेसिकली Deep Space Exploration में इन Atomic Clocks की बहुत जरूरत है। अब Deep Space Exploration होता कैसे, इसको समझने की कोशिश करते हैं। इसको समझने के लिए दोस्तों एक सेकंड के लिए मान लो कि किसी भी पर्टिकुलर स्पेसक्राफ्ट के ऊपर Atomic Clock नहीं है, तो पहले आपको क्या करना पड़ेगा, अर्थ पे लगे बड़े स्ट्रॉन्ग एंटीना से सिग्नल भेजना पड़ेगा स्पेसक्राफ्ट के पास। वो स्पेसक्राफ्ट के पास सिग्नल पहुंचेगा, वहां से सिग्नल वापस अर्थ पे आएगा, तो ओवरऑल उस पर्टिकुलर स्पेसक्राफ्ट की क्या रिलेटिव लोकेशन है स्पेस में यह पता चल जाएगी। उसके बेसिस पे अर्थ पे जो लोग बैठे हुए हैं वो फिर से एक सिग्नल भेजेंगे उस स्पेसक्राफ्ट के पास और उसको बताएंगे कि तुम गलत ट्रेजेक्टरी पे जा रहे हो, अपनी ट्रेजेक्टरी बदलो, तुम इस जगह पे हो या इस जगह पे हो।
मतलब ओवरऑल अभी के लिए अगर कोई Spacecrafts बिना Atomic Clock के उड़ रहा है और वो अर्थ से मिलियंस या बिलियंस ऑफ माइल्स दूर है, तो उस केस में ओवरऑल अर्थ से पहले एक सिग्नल जाएगा, वो सिग्नल उस Spacecrafts के बाद वापस अर्थ पे आएगा, फिर अर्थ पे बैठे जो साइंटिस्ट है वो ओवरऑल उस पर्टिकुलर लोकेशन को पता करेंगे और उस लोकेशन के बारे में Spacecraft में बैठे एस्ट्रोनॉट्स को बताएंगे। लेकिन Atomic Clock आ जाने से ये जो पर्टिकुलर अर्थ से सिग्नल उस पर्टिकुलर Spacecraft पे गया, Spacecraft से वापस आया, इन सब की जरूरत नहीं पड़ेगी। ये कुछ ऐसा हो गया दोस्तों, जब भी आप कार में बैठ के ओवरऑल GPS को इस्तेमाल करते हो, गूगल मैप्स को इस्तेमाल करते हो, तो उसमें GPS के सिग्नल्स के थ्रू आप रियल टाइम में पता कर सकते हो कि आपको एक जगह से दूसरी जगह जाने में कितना समय लगेगा। आप पॉइंट ए पे हैं, आपको पॉइंट बी पे जाना है, तो पॉइंट ए से पॉइंट बी का मैप लगा दिया आपने, तो पैदल में कितना समय लगेगा, कार से कितना समय लगेगा, बाइक से कितना समय लगेगा, ट्रेन से कितना समय लगेगा, ये सब पता चल जाता है। और ओवरऑल अगर आप कार में बैठे हो तो नेविगेशन मैप भी लगा सकते हो। ये नेविगेशन मैप कैसे काम करता है दोस्तों? ये काम करता है हमारी सैटेलाइट्स में लगे Atomic Clock के दम पे। हमारी सैटेलाइट्स में लगी Atomic Clock हमारे फोन में लगे ओवरऑल GPS की एप्लीकेशंस के साथ रियल टाइम में जुड़ जाती हैं और रियल टाइम में लोकेशन का अपडेट दिया जाता है। तो यहां पे हमारे फोन से सिग्नल गया सैटेलाइट के पास, फिर सैटेलाइट से वापस फोन के पास सिग्नल आया, इसके बेसिस पे हमारे फोन को कुछ मिनट बाद पता चल रहा है कि हाँ भाई हमें लेफ्ट लेना है या राइट लेना है। हमें तो भाई GPS में रियल टाइम में पता चलता है ना। उसी प्रकार से दोस्तों एक Spacecraft जो कि डीप स्पेस का एक्सप्लोरेशन कर रहा है, अगर उसके ऊपर Atomic Clock है, और ये Atomic Clock ज्यादा बड़ी नहीं होती है, एक जो सैंडविच टोस्टर होता है ना, या घर में जो आपके यहाँ पे ओवन होता है, माइक्रोवेव ओवन, उतना ही बड़ी होती है Atomic Clock, उससे छोटी होती है। तो ये Atomic Clock रियल टाइम में उस Spacecraft के बैठे अंदर जो एस्ट्रोनॉट्स हैं उनको बताता रहेगा कि अर्थ के रिस्पेक्ट में उस Spacecraft की लोकेशन क्या है। मतलब ये particular Atomic Clock real time में सिग्नल्स भेजेगी अर्थ की तरफ, अर्थ पे लगे एंटीना इन सिग्नल्स को पकड़ेंगे और इसके आधार पर अर्थ में जो लोग बैठे हैं उनको भी पता चल जाएगा कि Spacecraft कहां पे, और Spacecraft के अंदर बैठे एस्ट्रोनॉट्स को भी रियल टाइम में पता चलता रहेगा कि उनका Spacecraft किन जगहों से उड़ रहा है। जैसे अर्थ के ऊपर GPS कोऑर्डिनेट्स होते हैं ना दोस्तों, वैसे स्पेस के अंदर इस Atomic Clock के बेसिस पे रियल टाइम में उस Spacecraft में बैठे एस्ट्रोनॉट्स को यह पता चलता रहेगा कि स्पेस में वो कहां उड़ रहे हैं। तो सिग्नल भेजना और वापस आना, इस प्रोसेस को स्किप किया जा सकता है। इसीलिए दोस्तों Atomic Clock के ऊपर यहां पे काफी रिसर्च चल रही है। वैसे मैं बता दूं दोस्तों, हमारी सैटेलाइट्स के ऊपर जो Atomic Clock लगी हुई है और ये जो Deep Space Exploration में Atomic Clocks इस्तेमाल होंगी, Deep Space Exploration वाली Atomic Clocks हमारी सैटेलाइट की Atomic Clock से 50 गुना ज्यादा एफिशिएंट है। तो ये Atomic Clocks के बारे में कुछ बेसिक इंफॉर्मेशन थी। आशा करता हूं दोस्तों आपको काफी कुछ सीखने को मिला होगा। अपने व्यू पॉइंट नीचे कमेंट बॉक्स में देके जाइएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए दोस्तों, और मेरी ऐप Harshit Dwivedi Education को डाउनलोड करके आप इंटरेस्टिंग कोर्सेज से सीख भी सकते हैं। Have a great day friends.